नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज का टॉपिक थोड़ा हटकर है और हो सकता है कि सुनने में थोड़ा अजीब लगे, पर यकीन मानिए ये कहानी काफी कुछ सिखाती है। हम आज बात करेंगे कौवे और उस ज्ञान की जो उसने स्त्रियों के बारे में साझा किया। जी हां, आपने सही सुना। कौवे ने ऐसी कुछ बातें बताई हैं जिन्हें सुनकर शायद आप भी थोड़ा सोच में पड़ जाएंगे। इन बातों में थोड़ी हकीकत है और थोड़ा तजुर्बा, जो हमें समाज और रिश्तों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें सिखाता है। दोस्तों, पहले एक कहानी सुनते हैं। कहानी सुनने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलो अब कहानी शुरू करते हैं। बहुत समय पहले की बात है, किसी जंगल में एक संत रहते थे। उनकी साधना में एक दिन एक कौवा आया और उनसे बात करने लगा। कौवा बड़े रहस्यमयी तरीके से बात कर रहा था, मानो उसे कई बातों का गहरा ज्ञान हो। संत ने उसे ध्यान से सुना, क्योंकि कभी-कभी ज्ञान कहीं से भी मिल सकता है। कौवे ने कहा, मैंने संसार में बहुत देखा है और आज मैं तुम्हें चार बातें बताने आया हूं, जो खासकर स्त्रियों के बारे में हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एक कौवा क्या ऐसा जान सकता है जो हमें भी न पता हो। पर दोस्तों, बात सीधी है, ये कहानी किसी एक पक्षी या व्यक्ति के बारे में नहीं है। ये बात उस तजुर्बे के बारे में है जो समय के साथ समाज ने पाया। बहुत सी बातें जो हम अपने अनुभवों से जानते हैं, कभी-कभी वो दूसरों से सुनी सुनाई भी होती हैं। तो दोस्तों, ये बातें न तो किसी को आहत करने के लिए हैं और न ही किसी का अपमान करने के लिए। ये बातें हमें एक नए नजरिए से सोचने का मौका देती हैं, ताकि हम अपने रिश्तों को और अच्छे से समझ सकें। कौवा एक प्रतीक है उन अनुभवों का जो पीढ़ी दर पीढ़ी हम तक पहुंचे हैं। समाज और कहानियों का महत्व। हमारे भारतीय समाज में हर कहानी का एक मतलब होता है, चाहे वो पौराणिक कहानियां हों या फिर आम जीवन की बातें। हर कहानी के पीछे एक सबक छुपा होता है। खासकर रिश्तों से जुड़ी कहानियां, ये हमें वो सिखाती हैं जो सीधे सीधे नहीं सिखाया जा सकता। जैसे कि ये कहानी जिसमें एक कौवे ने हमें कुछ कड़वी बातें बताई, पर इन बातों का मतलब ये नहीं कि स्त्रियों को लेकर कोई नकारात्मक सोच रखी जाए। ये बातें हमें सिखाती हैं कि कैसे हम अपने संबंधों को बेहतर बना सकते हैं और कैसे अपने आसपास के लोगों के व्यवहार को समझ सकते हैं। इसीलिए दोस्तों, इसे केवल एक कहानी के रूप में ही लीजिए, पर इससे जो सीख मिले उसे अपनाने की कोशिश करिए। कहानी का उद्देश्य। अब सवाल ये उठता है कि ये कहानी किस उद्देश्य से बनाई गई है। दोस्तों, हम अक्सर अपने जीवन में बहुत से अनुभव से गुजरते हैं और हर अनुभव हमें कुछ नया सिखाता है। कभी-कभी दूसरों के अनुभव सुनने से हम खुद को बेहतर समझ सकते हैं, खुद को और अपने रिश्तों को जांच सकते हैं।
यही उद्देश्य है इस कहानी का भी, अपने जीवन में दूसरों के तजुर्बे से कुछ सीखने का। इस कहानी के जरिए हम ये जानेंगे कि कौवे की नजर में चार ऐसी बातें कौन सी थीं जो उसने स्त्रियों के बारे में कहीं। इन बातों को समझना जरूरी है ताकि हम अपने रिश्तों में और भी बेहतर तालमेल बना सकें। पहला सबक, विश्वास और सम्मान। कौवा कहता है कि रिश्तों में विश्वास और सम्मान होना चाहिए, चाहे वो पति पत्नी का रिश्ता हो या माता पिता और बच्चों का। रिश्तों में अगर विश्वास और सम्मान की कमी हो जाए तो वो रिश्ता कमजोर हो जाता है। कौवा इस बात पर जोर देता है कि किसी भी रिश्ते की नींव में ये दो चीजें बहुत जरूरी हैं। चाहे जितना भी प्यार हो, अगर विश्वास और सम्मान की कमी हो तो वो रिश्ता टिक नहीं सकता। दूसरा सबक, ईमानदारी और खुलापन। दूसरी बात जो कौवे ने बताई वो थी ईमानदारी। उसने कहा कि रिश्तों में खुलापन और ईमानदारी होनी चाहिए। अगर कोई बात दिल में है तो उसे सामने वाले से शेयर करना चाहिए ताकि रिश्ते में भरोसा बना रहे। झूठ बोलने या बातें छिपाने से संबंधों में दरार आ जाती है। कौवा कहता है कि अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो आपको उसके सामने ईमानदार होना चाहिए, भले ही वो बात छोटी हो या बड़ी। तो दोस्तों, वीडियो में अब जानते हैं कि कौवे ने स्त्रियों के बारे में क्या चार गंदी बातें बताई। पहली बात, दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप। कौवा कहता है कि कुछ स्त्रियां दूसरों के मामलों में बहुत हस्तक्षेप करती हैं। वो दूसरों के निजी जीवन में रुचि लेती हैं और फिर उस पर अपनी राय देती हैं, चाहे किसी का घर हो या उनकी निजी जिंदगी। ऐसे में उनका हस्तक्षेप एक परेशानी का कारण बन सकता है। कौवा इस बात पर जोर देता है कि दूसरों की बातों में बिना जरूरत टांग अड़ाना कई बार रिश्तों में दरार पैदा करता है। दूसरी बात, लालच। दूसरी बात जो कौवे ने बताई वो थी लालच। कुछ स्त्रियां किसी भी स्थिति में अधिक पाने की कोशिश करती हैं, चाहे वो प्यार हो, पैसा हो या फिर सम्मान। कौवा कहता है कि लालच इंसान को अंधा बना देता है। रिश्तों में भी लालच एक बड़ी परेशानी का कारण बन सकता है, क्योंकि जब किसी की चाहत बढ़ जाती है तो वो हर चीज को अपने हिसाब से चाहने लगती है। तीसरी बात, दिखावा। कौवे ने तीसरी बात में कहा कि कुछ स्त्रियां अपने जीवन में दिखावे पर बहुत ध्यान देती हैं। उन्हें दूसरों को दिखाने का शौक होता है कि वो कितनी संपन्न हैं या उनका जीवन कितना परफेक्ट है। पर रिश्तों में दिखावा एक फरेब की तरह होता है। सच्चे रिश्ते में दिखावे की जरूरत नहीं होती। अगर आप एक सच्चे रिश्ते में हैं तो आपके पास जैसे भी साधन हों, आप उसी में खुश रहते हैं। चौथी बात, दूसरों के प्रति ईर्ष्या। आखिरी बात जो कौवे ने बताई वो थी ईर्ष्या। कुछ स्त्रियां दूसरों की खुशी देखकर जलने लगती हैं। उन्हें यह पसंद नहीं आता कि उनके अलावा कोई और सुखी हो।
ये एक ऐसी भावना है जो इंसान के मन को कड़वा बना देती है और रिश्तों में जहर घोल देती है। ईर्ष्या से न सिर्फ दूसरों को नुकसान होता है, बल्कि अपने ही दिल में एक नकारात्मकता का जहर घुलता रहता है। कौवा कहता है कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो उसकी खुशी में अपनी खुशी तलाशें, न कि उसके सुख से जलें। तो दोस्तों, ये थी वो चार बातें जो कौवे ने बताईं। अगर आपको ये कहानी और इसका उद्देश्य समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और इसे दूसरों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इससे कुछ सीख सकें। हम उम्मीद करते हैं कि ये बातें आपके रिश्तों में सकारात्मकता लाने में मदद करेंगी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुद का ख्याल रखिए। अलविदा।